हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टो मा यूटूब चैनल नेजर एरा मैं आज अपने इस यूटूब वीडियो में आपको बताने जारी हूँ कि प्रेगनेंसी की समय दूद कब पिया जाना चाहिए क्या प्रेगनेंसी की समय दूद पी सकते हैं या नहीं उससे पहले दोस्तो अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करी है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे तो चलिए बात करते हैं आंगे इस प्रेगनेंसी में महिलाओ को दूद कब और कैसे पीना चाहिए दोस्तो दूद कई प्रकार के होते हैं सोया, मिल्क, बादाम का दूद, नारियल का दूद, येसर का दूद, बकरी का दूद, गाय का दूद, भैस का दूद इतने प्रकार के दूद होते हैं तो महिलाओं को कौन सा दूद पीना चाहिए, कौन सा दूद महिलाओं के लिए बेटर होगा पताते हैं आपको. तो दोस्तों, गर्वती महिलाओं के लिए गाय का दूद सबसे ज़्यादा फाइदे मंद होता है। तो दोस्तों, चलिए आप बताते हैं गर्व अवस्था में दूद का सेवन कब करना चाहिए। प्रेगनेंसी के दूद में ऐसे पोशन तत्व होते हैं जो आपके और आपके होने वाले बच्चे के लिए काफी ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। अगर इसकी जगा बकरिय भैस का दूद पीती हैं तो आपको पूरे पोशन तत्व नहीं मिल पाते हैं जो बच्चे को मिलने चाहिए। या आपको प्रेगनेंसी के दौरान मिलने चाहिए। तो अगर आपको पूरे तरीके से पोशन तत्व चाहिए आप अपने बच्चे को एक हल्दी रखना चाहती हैं तो आप प्रेगनेंसी के दौरान गाय के दूद का सेवन करें या आपके और आपके बच्चे के लिए का अप4 प्रेगनिंशीयक ऐसा समय होता है जहां मां को अपना ख्याल रखना होता है साथ साथ अपने पेत पल रहे हैं बच्चे का भी ख्याल रखना होता है क्यूंकि मां जो भी कुछ खाती है जो भी कुछ खाती है जो भी कुछ खाती है वो बच्चे के विकास में जाता है तो बच्चे के विकास के लिए आप वहीं चीज़ कहें जो अच्छा हो तो गाय का दूद बच्चे के विकास में काफी जादा मदद करता है तो गाय का दूद पीना प्रेगनेंसी में क चोड़ को डाइक होगा पर सीमीत मातरा में ईकार बूर आपने बच्चक और आपको हेल्दी बनाए रखे न एकर आपको रूम प्रूटीं मेरी वीडियो को लाइक करें साथ ही साथ मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं आपके लिए और भी ऐसी हेल्थ रिलेटिट वीडियो लाऊं और अगर आपको और भी कोई क्वेरी है या आपको कोई क्वेशन पूछना है तो आप मुझे कमेंट स्रिक्षन में पूछ सकते हैं तो मैं आपकी वो क्वेरी जरूर सॉल्व करूंगी